आज जालंधर से एक दुखद खबर आई है। जालंधर से कांग्रेस सांसद santokhsingh का निधन हो गया है। Bharat Jodo Yatra में वो पैदल चल रहे थे राहुल गांधी के साथ, तभी अचानक उनकी तबीयत बिगड़ गई। कहा जा रहा है कि उनको हार्ट अटैक आया था। राहुल गांधी के साथ पैदल चल रहे थे santokhsingh. santokhsingh के निधन के बाद यात्रा को रोका गया है। राहुल गांधी खुद अस्पताल पहुंचे जब उनको एडमिट कराया उनका हालचाल जानने के लिए, लेकिन डॉक्टर santokhsingh को बचा नहीं पाए। ऋषिकेश लगातार वहां पर मौजूद है। ऋषिकेश, अभी वहां क्या चल रहा है?
विपनेश देखिए, वो फगवाड़ा में उनकी मौत हो गई है और उनके परिजन यहाँ पे मौजूद हैं। उनके बेटे विक्रमजीत चौधरी हैं। एक तस्वीर में दिखा रहा हूँ कि ये देखिए जो सामने हाथ जोड़े खड़ा हैं ये चौधरी संतोष हैं और उनके ठीक बगल में विक्रमजीत सिंह चौधरी हैं। एमएलए हैं वो फिल्लौर से और एमपी हैं ये जालंधर से। इस तरीके के कटलेट आप, चूंकि वो उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है जालंधर और उनके बेटे विक्रमजीत हैं जो यहीं से फिल्लौर जहाँ से महज सात से आठ किलोमीटर दूर है, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, वो विधायक है। और इस तरीके के पोस्टर आपको पूरे जगहों पे विपनेश देखने को मिल जाएंगे कि चौधरी संतोष, संतोष सिंह चौधरी और विक्रमजीत सिंह चौधरी का जो परिवार है, जो घराना है, वो काफ़ी बड़ा रहा है। और इसीलिए अब चूंकि वो इस दुनिया में नहीं है, Bharat Jodo Yatra में यही वो जगह है भट्टियाँ जहाँ पे वो अचानक चलते चलते यहाँ पे वो गिर गए थे। गिरने के तुरंत बाद उन्हें पंपिंग की गई उनके समर्थकों ने, लेकिन और उसके बाद जो साथ एम्बुलेंस चल रहा था उस एम्बुलेंस में उन्हें दाखिल कराया गया। लेकिन यहाँ से महज फिल्लौर पहुँचते पहुँचते फगवाड़ा जो यहाँ से महज आठ से दस किलोमीटर की दूरी है, वहाँ पहुँचते पहुँचते वो इस दुनिया में नहीं रहे, उनकी हालत ख़राब थी। अब राहुल गांधी वहाँ गए थे देखने और जो अगला स्टेशन है जहाँ पे ब्रेक किया गया था यात्रा को, वहाँ पे राहुल गांधी उन्हें देखकर पहुँच गए हैं। अंतिम संस्कार की प्रक्रिया है, हो सकता है चूंकि उनका गांव जो है फिल्लौर जहाँ से उनके बेटे हैं, उनका गांव यहीं पास में है, लेकिन पूरा परिवार जालंधर में है, तो जालंधर से उनके परिवार आ रहे हैं और उनके अंतिम संस्कार की क्रिया पूरी की जाएगी।
जी। ठीक है, आप नजर लगातार ऋषिकेश बनाए रखिए, हम आपसे बात करते रहेंगे।
फिलहाल भारत जोड़ो।
फिलहाल आपका शुक्रिया। एक छोटा सा ब्रेक।